Hello guys, welcome back to our another video. तो आज की वीडियो में आपका भाई welcome है। आज की वीडियो आपको थंबनेल देखकर अंदाज़ा लग गया होगा कि हम आज अपनी वीडियो के अंदर क्या बताने वाले हैं। तो भाई आज हम बताने वाले हैं आप लोगों को कि लगभग 50 मुर्गियां पालकर आप कैसे लगभग 300 से 350 रुपये तक लगभग डेली के डेली बचा सकते हो। और टाइम आपको सिर्फ आधे घंटे वेस्ट करना है। उसके बाद शुरुआत में तो थोड़ा सा टाइम आपको लगेगा, लगभग लगभग 1-1.5 घंटे का काम लगेगा डेली सुबह शाम मिलाकर। लेकिन जब आपकी मुर्गियाँ तैयार हो जाएंगी और ये अंडा देना शुरू कर देंगी तो उसके बाद भाई आप लोग लगभग 350 से लेकर 300 से 350 रुपये तक डेली के बचा सकते हो। और टाइम देना होगा मात्र आपको 15 से 20 मिनट दोनों टाइम सुबह शाम का मिलाकर। चलो अब बताते हैं आपको ये सब कैसे करना है। और शुरू से बताते हैं 50 मुर्गियाँ आपको लेने में, मतलब उसके जो चिक्स होते हैं उसको लेने में कितना खर्चा आता है, उनको बड़ा करने में जब दाना खिलाते हो आप लोग तो वो कितने का होता है, और दवा वगैरह मिलाकर सब कितने का खर्चा आता है, सब कुछ A to Z आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो अभी मैं बात करूंगा सोनाली मुर्गियों के बारे में। जैसे हमारे पास सोनाली मुर्गियां हैं ये सब सारी की सारी, और उस वाले फार्म में भी भाई सोनाली है 300-350। तो ये इनका रिजल्ट भाई बहुत अच्छा है। इन मुर्गियों में बीमारी वगैरह बहुत कम आती है, बहुत कम देखने के लिए मिलती है। और इनके जो मुर्गे होते हैं भाई ऐसा जाते हैं भाई बिकने में, इनका रेट इतना बढ़िया मिलता है। तो इसीलिए मैं बात करूँगा भाई इन्हीं मुर्गों के बारे में आज। तो सबसे पहले बताता हूँ कि भाई आप लोग जब इन मुर्गों के चिक्स लेते हो, जो एक दिन का चिक्स होता है डे ओल्ड वाला, तो वो आप लोगों को कितने का मिलता है। तो भाई सोनाली मुर्गी का चिक्स आपको मिल जाएगा टोटल 28 से 30 रुपये, और कहीं कहीं तो भाई इसका 19-20 रुपये रेट भी आता है। 19, 20, 25, 28, 30 हर तरीके का रेट रहता है, लेकिन क्वांटिटी के ऊपर बेस्ड होता है। अगर आप कम क्वांटिटी में लेते हो तो भाई आपको 28 से 30 रुपये के आसपास मिलेगा। तो हम लोग 28 रुपये जोड़ के चलते हैं भाई इसका चिक्स। तो 28 रुपये के हिसाब से 50 चिक्स अगर आप लोग लेते हो तो वो होंगे भाई जाके 1400 रुपये के। और मैं कहता हूँ भाई 50 अगर आपको मुर्गों का फार्म मतलब करना है तो आपको लगभग 60 या 65 चिक्स डालने पड़ेंगे। 60 चिक्स भी मान के चलो अगर डालते हो तो ठीक रहेगा, क्योंकि अगर आप लोग नए नए फार्मर हो तो ब्रूडिंग के टाइम पे आप लोगों को सही से एक्सपीरियंस तो होगा नहीं, तो जिसकी वजह से ऐसा नहीं होगा कि भाई 2-4 बच्चे आपके मरे ना। तो हम लोग 10 एक्स्ट्रा पीस डाल के चलते हैं भाई, अगर 10 मर भी जाते तो कोई दिक्कत नहीं होता, 50 हमारे पास सेफ बचे रहेंगे। तो टोटल हमारे 60 पीस जो चिक्स आएंगे सोनाली के, 28 रुपये रेट के हिसाब से हम लोग मान के चलेंगे तो 1680 रुपये के हमारे जो सोनाली के 60 चिक्स आ जाएंगे। और बहुत जगह भाई 25 के भी मिलते हैं, तो ये आपका रेशियो 100-200 रुपये कम ज़्यादा हो सकता है। और बात करें कि भाई एक मुर्गी को 4.5 महीने तक बड़ा होने में, ग्रोथ करने में भाई का कितना दाना लग जाता है अपना वेट, मतलब जब ये अंडे के लिए आ जाती हैं 4.5 से 5 महीने के बीच, तो इनको कितना दाना लग जाएगा पूरा पूरा भाई बड़े होने में। तो आप लोगों से बता दूं लगभग 5 से 5.5 किलो या फिर मोटा मोटा 6 किलो भी मान के चलो, लेकिन हम लोग 5 किलो मान के चलते हैं भाई। 5 किलो में तो आपकी मुर्गी अंडा देने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएगी, बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो उसके लिए मान के चलो अगर आपको जो शुरुआत का स्टार्टर और प्री स्टार्टर फीड होता है तो वो थोड़ा सा महंगा पड़ता है, 30, 35, 40 रुपये पड़ता है। लेकिन जब ये जैसे जैसे बड़ी होती है तो इनका दाना कम होने लगता है। तो भाई हम लोग एवरेज एक वेट जो है वो दाने का जो रेट है उसे मान के चलते भाई 33 या 32 रुपये। अगर 32 रुपये भी मान के चलेंगे तो 5 किलो अगर एक मुर्गी खा रही है तो 50 मुर्गियों में लगभग 250 किलो फीड आपका यूज़ हो जाएगा। और 32 रुपये के हिसाब से 250 लगभग 16 आएगा हमारा 8000। तो 1680 रुपये का हमारा चिक्स हुआ था और 8000 रुपये का हमारा दाना होता है। और 100-200 रुपये भाई इधर उधर हो जाता है, तो उसकी टेंशन आप लोग नहीं लेना भाई, ये फार्म है कच्चा बहाना, तो इसमें ऊपर नीचे थोड़ा बहुत होता रहता है। तो मान के चलो 8000 और 1680 होता है भाई टोटल 9680। तो यहाँ तक अभी खर्चा आया है इनका भाई बड़ा करने में और इनके चिक्स लाने में। अभी बात करते भाई जो इनकी मेडिसिन कितना आपको देना पड़ेगा और इसके साथ साथ जो भूसी का खर्चा है उसका भाई हम लोग एक मोटा मोटा भाई 1000 रुपये हम लोग मान के चलते भाई इनका जो मेडिसिन है, भूसी है या फिर ट्रांसपोर्ट चार्ज मिलाकर सब कुछ 1000 रुपये मान लेते हैं। और 100-200 रुपये इसमें भी आप लोग ऊपर नीचे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो लगभग लगभग 9680 प्लस 1000 10,680 रुपये में आपकी मुर्गी जो है पूरी तरीके से तैयार हो जाएंगी। अभी इसके बाद आप लोगों को बताते हैं भाई ये मुर्गियाँ जो हैं अंडे कितने देंगी। तो लगभग मान के चलो अगर 50 मुर्गियाँ आप लोग रखे हो, मुर्गियाँ सिर्फ बोल रहा हूँ ना कि मुर्गे, और भाई इसमें जो मुर्गे होते हैं आप लोग उनको सेल कर देना, उसके बाद जो थोड़ा बहुत पैसा मिलता है तो उनसे बड़ी मुर्गियाँ आप लोग ले आना और 5-6 महीने की बड़ी मुर्गियाँ 300 रुपये 280 रुपये तक आराम से मिल जाएगी। तो उसमें आप बताते भाई जब टोटल आप लोग 50 मुर्गियाँ रखते हो तो टोटल कितना अंडा आपको डेली मिलेगा। तो अगर आप इनको एक टाइम हरा फीड देते हो, हरा चारा देते हो और एक टाइम सिर्फ शाम के टाइम इन्हें लेयर की फीड देते हो या फिर इन्हें प्रॉपर दोनों टाइम भी फीड देते हो तो 75 से लेके 80% तक अंडा इन्हें डेली आप में देखने, मतलब इनमें आपको डेली अंडा देखने के लिए मिलेगा। तो हम लोग 75 का रेशियो मान के चलते हैं। मान के चलो फीड आप लोग छोटा मोटा जैसे ऊपर नीचे कर देते हो, कभी लेयर की फीड देते हो कभी नहीं देते, या फिर लेयर की फीड के साथ गेहूं वगैरह घर का जो बना हुआ सामान वो सब भी देते हो, तो उसमें अगर 75 या फिर 70% का मान के चले तो लगभग आपको 35 से 37 अंडा डेली देखने के लिए मिलेगा। और अंडे की बात करें तो भाई लगभग इस साइज़ में अंडे इसके आएंगे डेली। और देखो कोई वाइट होगा, मतलब थोड़ा बहुत वाइट टाइप में, तो कुछ होंगे भाई ब्राउनिश, मतलब हर कलर में इसमें अंडे देखने के लिए मिलेंगे। और आप लोग भाई अंडे जब मुर्गियां आपकी देने लिए तैयार हो जाए देने के लिए तो ऐसी कैरेट वगैरह ऐसी ढाबली वगैरह कुछ हो तो आप लोग रख सकते हो। तो अब बात करते हैं भाई 35 अंडे अभी के टाइम पे कितने के बिक रहे हैं। तो इस टाइम पे लगभग 12 रुपये के आसपास आपका अंडा होलसेल रेट पर बिक जाएगा। तो भाई 35 अंडे के हिसाब से 420 रुपये तक मिल जाएगा। और बात करें कि भाई अभी मान के चलो 12 नहीं जा रहा, कुछ जगहों पे थोड़ा गर्मी ज़्यादा पड़ रही है तो 10 रुपये तक तो आराम से चला जाएगा। और आने वाले टाइम पे जैसे सर्दी का महीना आने वाला है, 1-1.5 महीने बाद मौसम एकदम ठंडा हो जाएगा, तो उस टाइम पर लगभग 13 रुपये तक आपका अंडा चला जाएगा, जो कि होगा भाई 455 रुपये का। तो लगभग लगभग 455 रुपये का अंडा आप लोग डेली बेच सकते हो। तो उसके बाद अब बात करते हैं भाई अंडा 455 का ये निकाल रही हैं डेली, लेकिन उसके बाद ये दाना कितना खा रही हैं। तो लगभग 2.5 किलो फीड आपको, यानी कि एक मुर्गी को 50 ग्राम, एक टाइम पे 2.5 किलो फीड आपको सारी मुर्गियों को देना है।
ठीक है। तो 2.5 किलो फीड का खर्चे की बात करें तो भाई 75 रुपये का 2.5 किलो का फीड पड़ जाएगा। और बात करें कि आप दोनों टाइम इन्हें फीड दे रहे हो और मार्केट की सब्ज़ी या फिर इन्हें फ्री रेंज नहीं खोलना चाहते, जगह नहीं है आपके पास, टाइम भी नहीं है, तो दोनों टाइम अगर फीड देते हो तो इनको आप 2.5 किलो नहीं देना, एक टाइम पे 1.5 से 2 किलो तक फीड देना, यानी कि इनको 50 ग्राम नहीं 70 ग्राम ही फीड देना, दोनों टाइम में 70 ग्राम फीड। तो ऐसा होगा कि भाई आप इनको लगभग 1.5 से 2 किलो फीड एक टाइम पे देना, दोनों टाइम का मिला के 4 किलो फीड। 4 किलो फीड का भाई खर्चा, इन्हें लेयर की फीड 30 रुपये किलो के हिसाब से आती है, तो 4 किलो फीड आपको 120 रुपये में मिल जाएगी। तो अगर 12 रुपये का अंडा आपका जा रहा हो और 420 रुपये आ रहा है, तो उसमें अगर 120 रुपये हटा देते हो तो 300 रुपये आपके डेली आराम से बच जाएंगे। और आपको काम क्या करना है, पानी भाई ऑटोमेटिक ड्रिंक का लगा लो, जैसे वहाँ पर लगा, एक बार पानी भर देना, 2-3 दिन तक 50 मुर्गियों के लिए एक टंकी में पानी भर दिया, चल जाएगा, पानी की कोई टेंशन नहीं। डेली आना, बस यहाँ थोड़ा सा फीडर में ऐसे दाना डाल देना, जैसे यहाँ पर दाना पड़ा हुआ है, सिंपली आपको बस ऐसे दाना डाल देना और चले जाना भाई, कुछ नहीं करना। अंडे उठाओ, दाना डालो, चले जाओ, बस इतना ही काम आप लोगों को करना होगा डेली डेली। और भाई 300 350 रुपये डेली आपके बचने लगेंगे। और बात करें कि भाई ऐसे ही कैसा प्रॉफिट कमा सकते हो, इससे ज़्यादा कैसे बढ़ा सकते हो, तब आप ये करना कि भाई जो आपकी मुर्गियों से अंडे निकल रहे हैं और अंडे से जो पैसे आ रहे हैं, तो कोशिश करना अगल बगल भाई कहीं पता करना आसपास मुर्गियाँ भाई बेचने वाले मिलेंगे। 4.5-5 महीने की मुर्गियाँ उसी मुर्गियों में डाल देना, अपनी वाली मुर्गियों में, और 50 से 100 कर लेना, तो वही जो आपको 300-350 रुपये डेली बच रहा है, तो वही आपको 600-650 रुपये डेली बचना स्टार्ट हो जाएगा। और मेहनत भाई लगभग उतनी आनी है।
और भाई इनकी फीड का एक चीज़ और बताता हूँ भाई, कैसे इनकी फीड का जो कॉस्ट है आप लोग एकदम लगभग लगभग आधा कर सकते हो। ये करो कि भाई आसपास की जो मार्केट है सब्जी वाली, भाई वहाँ पर जाओ और उनसे जो वेस्टेज सब्जियाँ होती है जो कि शाम को इकट्ठे होती हैं उन्हें लाना शुरू कर दो भाई, उसे इन्हें काट काट कर खिलाना शुरू कर दो, फीड का कॉस्ट बिल्कुल आधा हो जाएगा।
तो उम्मीद करता हूँ भाई आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस पाने के लिए। So take care, bye bye.